आज हमारे इस्कुली सिक्षा विभागने सरकार ने बच्चों के भविस्ट को धान में रखते हुए अनेकों महिदपून फैस्पल किये हैं कक्षा दस्की परिक्षाएं जो मादमिक सिक्षा मंडल लेता हैं उसके कई पेपर हो चुके थे जो सेस वचे पेपर है जो सेस वचे विसे हैं उनकी परिक्षा अब नहीं ली जाएगी जिन विस्यों की परिक्षा हो चुकी है उनहीं विस्यों के अंक के आधार पर मेरिट लिस्ट घोसित की जाएगी और जो बिसे वचे हैं उनके सामने के बल पास लिखा जाएगा बारवी की परिक्षा जो माद मुख्षिक्चा मंडल देता एक ओड की परिक्षा वो बच्चों के भविस्ट को द्यान में रखते हुए अत्यंत महत्पून होती है बहुत महत्पून होती है उस परिक्षा के परिणाम बच्चों के भविस्थ की दिसा तैकरते है इसलिए जरूरी है कि वो परिक्षा पूरी ली जाए उसलिए बार्वी की परिक्षाओं के जो प्रिश्ण पत्र सेस रह गए थे अब उनकी परिक्षा दिनांग 8 जून 2020 से 16 जून 2020 के मत्य आयुजित की जाएगी सीबी एस्थी के परिक्षा की तिथियां भी घोसित हो चुकी है हमारे बार्वी के बच्चों का भविस्थ प्रभावित ना हो इसलिए हमने ये परिक्षाओं लेने का फैसला किया है एक और महत्मून फैसला हमने किया है दिनांग 19 मार्च से प्रदेश में लागडाउन रहने के कारण और लागडाउन रहने की अवद ही तक सभी नीजी विद्धाले विद्धार्चों से केवल्ट्यूसन फीस ले सकेंगे केवल्ट्यूसन फीस क्योंकि इस अवद्धी के दौरान स्कूल बंद रहे है ट्यूसन फीस जरूरी है ताकि वो विद्धाले चल सकें लेकिन इसकी अत्रिक्त किसी भी प्रिकार का सुल्ख इस अवद्धी के बीच लागडाउन के अवद्धी के बीच का बच्चों से नहीं लिया जाएगा चाहिए वो स्पोर्ट्स का सुल्ख हो लाइब्रेरी सुल्ख हो बसों का हो किसी भी प्रिकार का सुल्ख जो ट्यूसन फीस के अलावा लगता था वो नहीं लिया जाएगा इसकूल खुलने के बाद विद्धाले अपना फैसला करेंगे लेकिन इस अबर ही में कोई सुल्ख बसूले किया जाएगा मानी प्रधान मंत्री जी ने आत्म निर्भर भारत के निर्मान के लिए एक के बाद एक कई पैकेज जेस को दिये है आज हमारे प्रिक्ट मंत्री जी ने जो पैकेज गोसित किया है उसमें इज आप डूइंग बिजनिस पर ध्यान के अंजरित किया हुआ है स्वदेशी उत्पादन पर बिशेस जोर दिया गया है कोईला खननन में कामर्सियल माइनिंग आर्नेस फेक्टरी के निग्वी करण इवं रच्छा क्षेत्र में स्वदेशी उत्पादन के लिए बिशेस बजट जैसे कदमों से भारत आत्म निर्वर्ता के पथपर आगे बढ़ेगा PPP माडल से एयरपोर्ट का विकास इवं एयरस्पेस के विस्तार से यात्मियों के समय और पैसे की बचत होगी जिससे आने वाले समय में भारत पूरी उर्जा के साथ विकास के पथपर बढ़ेगा उलसाओ से समय और रहोगी झाले के समय में